78 वे 77 दिवस समारों में होकी वाली सर्पंस नीरुयादव का शम्मान होगा दिल्ली के लाल केले पर होने वाले 78 वे 77 दिवस समारों में एक विशेश अतिती के रूप में जुदुनु जिले की लांबी अहीर ग्राम पंचायत की सरपंस नीरु यादव को आमंत्रित किया गया है। देश की 150 ससक्त महिलाओं में सुमार नीरु यादव को पधान मंत्री नरंदर मोदी की ओर से इस कारिक्रम के लिए बुलाया गया है। राजसान से केवल आठ महिलाओं को इस समारों में बुलाया गया है जिनमें नीरु यादव भी सामिल है। सवतंता दिवस की पूर्व संध्या पर उन्हें पंचायती राज विवाग की ओर से अंबेड कर भावन नई दिल्ली में समानित भी किया जाएगा। इस अउसर पर उनके गाउं में किये गए नवाचारों पर अधारित पांच मिनट की डोकुमेंटरी भी परदशित की जाएगी। नीरु यादव को होकी वाली सरपंस के नाम से भी जाना जाता है। साल 2020 में सरपंस बनने के बाद उन्होंने अपने गाउं में कई बदलाव किये। उन्होंने होकी का मैदान बनवाया और गाउं की लड़कियों की एक होकी टीम तयार की। अपनी सेलरी से उन्होंने कोच रखा और लड़कियों की ट्रेनिंग का जिमा खुद उठाया सुबह सुबह निरू यादव खुद ग्राउंड पर जाती और लड़कियों को ट्रेनिंग देती थी इसके अलावा निरू यादव ने परियावन सरक्षन के लिए भी अनुटी पहल शुरू की उन्होंने साधी के अउसर पर कन्यादान के रूप में पोधे देने की परंप्रा शुरू की और मेरा पेड़ मेरा दोस्त अभ्यान के तहत सरकारी स्कूल के चात्रों को 21,000 पोधे वित्रित किये इनके इनी नवाचारों ने नैकेवल उनकी पंचायत को बल आसिक समेलन में हिस्चा लिया और अपना बाशन दिया जहां उन्होंने पंचायत में किये गए महिला ससक्ती करण के कारियों को साजा किया हर्याना की बेटी और राजस्तान की भव और जुझनु की सर्पंच निरुयादव ने दिखा दिया है कि सई दिसा में महनत और शमर सर्पंच ने उन्हें ने केवल होकी वाली सर्पंच बनाया है बलकि देश बर की महिलाओं के लिए प्रेणना भी है आईए इस सतंता दिवस पर हम भी नीरुयादव जैसी प्रेरक महिलाओं से सीखें और अपने समाज को बहतर बनाने में योगदान दें देश की हर बेटी और महिला के लिए नीरुयादव एक प्रेणना है लड़कियों को खेल के लिए प्रोत्साहित करते हुए होकी टीम बरतन बैंक मेरा पेड मेरा दोस्त और सोशल मीडिया पर एक सरपंच सिरीज जो मैंने चलाई मेरे ऐसे कारियों को देखते हुए हमारे देश की यशश्वी परधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आगामी 15 अगस्त को संतंतता दीवस के सम्हारों में मुझे विशिष्ट अतीथी के तोर पर आमंत्रित किया है जिसके लिए मैं हमारे देश के यशश्वी परधान मंत्री स्री नरेंद्र मोदी जी को हर्दय से धन्यवाद देती हूं नमस्कार झाल